आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खूबसूरत PLAN जिसका लेआउट PLAN आपके सामने है। इस प्लॉट के साइज़ की हम बात करें तो 30 बाई 40 का ये प्लॉट है, जिसका स्क्वायर फीट एरिया 1200 स्क्वायर फीट बनता है और इसको गज में देखें तो 135 गज बनता है टोटल। और इस वीडियो में जो डिटेल होगी, जैसे कि आपका ग्राउंड फ्लोर पे क्या-क्या चीज़ें आपको मिलने वाली है, वो यहाँ पे पूरी लिस्ट हमने बनाई हुई है। यहाँ पे entrance porch slash car parking होगा आपका, प्लस आपको एक छोटा सा गार्डन एरिया मिलेगा। ड्राइंग एंड GUEST ROOM जैसा आप यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। DINING SPACE आपको सेपरेट मिलेगा और दो BEDROOM इसमें होंगे और एक अटैच बाथरूम और एक कॉमन बाथरूम। एक किचन होगा आपका, स्टेयर होगा और CARPARKING होगा। और ये जो स्टेयर है आप नॉर्मली इसको रेंट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने इसकी डिज़ाइनिंग की है। इस वीडियो में जो डिटेल होगी वो है आपका 2D PLAN जो हम अभी आपको दिखा रहे हैं, प्लस 3D Interior PLAN जो हम आपको दिखाने वाले हैं विद मटेरियल विद फर्नीचर के साथ सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिलेगी, प्लस इसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट हम आपको बताने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो से वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहें और इसको ध्यान से देखें। ये हमारा 3D PLAN है, उसी PLAN का जिसके बारे में हम अभी आपसे डिस्कस कर रहे थे, जिसका साइज़ है 30 बाई 40 और इसको हमने डिज़ाइन किया है बहुत ही बेहतरीन तरीके से। 3D दिखाने का मेन मकसद हमारा यही होता है कि जिससे आपको क्लियर व्यू मिल सके। अगर आप घर बनाने जा रहे हैं उससे पहले अगर आपको घर का व्यू देखने को मिल जाए तो ये बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में कि आपको एक आइडिया मिल जाता है कि हमारे घर में जो है किस तरीके से फिनिशिंग होगी, किस तरीके से हम मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, प्लस कहाँ पे क्या चीज़ें आ रही है फर्नीचर में, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर व्यू यहाँ पे मिल जाता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस PLAN का वास्तु से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए इसमें वास्तु एक्सपेक्ट ना करें। आपको किसी भी दिशा में इस PLAN को बनाना हो तो आप किसी भी दिशा में आप बना सकते हैं, क्योंकि इसका वास्तु से कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। एंट्री से शुरू करेंगे। ये हमारी मेन एंट्रेंस गेट है जिसकी हमने ओपनिंग रखी है 10 फुट की। पाँच पाँच फुट के दो पल्ले आ जाएँगे यहाँ पे, या फिर अगर आप स्लाइडिंग यूज़ करना चाहें तो आप इधर स्लाइडिंग यूज़ कर सकते हैं अंदर साइड में। उसके बाद जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ ये हमारा रोड है और ये हमारा पार्किंग लेवल है। तो यहाँ पे जाने के लिए हमने एक छोटा सा रैंप दिया हुआ है। तो नॉर्मली जो है रोड से और पार्किंग का लेवल थोड़ा सा डिफरेंट है, जिसकी हाइट हमने रखी है एक फुट। रोड से पार्किंग का जो हाइट होगा वो एक फुट होगा। उसके बाद जो है हम यहाँ पे जो है आते हैं अपने पार्किंग एरिया में। तो पार्किंग हमने इतनी चौड़ी रखी है कि आपकी एक कार और एक बाइक आराम से यहाँ पे आ सकती है। पार्किंग या फिर मान लीजिए या फिर पोर्च मान लीजिए, एंट्रेंस पोर्च। तो इस तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया है। अब इसकी साइज़ की मैं बात करूँ तो इसकी जो चौड़ाई है वो 12 फुट है और इस पार्किंग की पूरी लंबाई यहाँ तक ये जो है पॉट हमने रखा हुआ है यहाँ पे, इसकी लंबाई 17 फुट 9 इंच है। तो यहाँ पे कोई भी एक बड़ी कार आराम से आ सकती है। बाकी आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। प्लस यहाँ पे साइड में हमने एक छोटा सा सिटिंग काउंटर दे रखा है। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे साइड में तो ये हमारा गार्डन एरिया है जहाँ पे हमने गार्डन में ही सीढ़ी को प्रपोज किया हुआ है। और इसका जो साइज़ हमने लिया हुआ है पूरे गार्डन का 16 फीट 10 इंच इसकी पूरी चौड़ाई है। यहाँ से वाइट वाले पट्टे से लेके यहाँ तक वॉल के अंदर अंदर तक 16 फुट 10 इंच है। प्लस इसकी जो ये लंबाई है वो 9 फुट 3 इंच है। तो यहाँ पे जो है इतने बड़े एरिया में आप कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सीढ़ी का। तो सीढ़ी का जो साइज़ हमने लिया हुआ है 10 फुट 9 इंच, यहाँ से लेके आपका यहाँ तक 10 फुट 9 इंच है और बाय आपका तीन फुट तीन इंच चौड़ी ये सीढ़ी है। तो तीन फुट तीन इंच प्लस तीन फुट तीन इंच आपका साढ़े छः फुट चौड़ा हो गया ये। तो इस हिसाब से हमने सीढ़ी का डिवाइड किया हुआ है। तीन फुट तीन इंच चौड़ी सीढ़ी आपको फर्स्ट फ्लोर तक जा रही है यहाँ पे। उसके बाद हम बात करेंगे इसमें स्टेप। तो स्टेप इसमें आपको कितने आएंगे टोटल? आप यहाँ पे जो स्टेप रखेंगे 21 रख सकते हैं या फिर 19 रख सकते हैं। इन दोनों के हिसाब से आप नॉर्मली जो हाइट आप रखेंगे GROUND FLOOR की वो 11 या 12 फुट, ये दो हाइटों में आप जा सकते हैं। या तो आप 11 फुट रखिए या फिर आप 12 फुट रख सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पे जो हमारी जो इधर साइड में भी एक छोटे सा गार्डन एरिया बन रहा है, ये पैसेज, इसकी चौड़ाई कितनी है? तो इसकी चौड़ाई आपको 4 फुट यहाँ पे मिलने वाली है। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे घर की जो मेन एंट्रेंस है यहाँ पे 4 फुट चौड़ी है। तो 4 फुट में आप दो पल्ले या फिर सिंगल पल्ले का डोर आप लगा सकते हैं। बाकी इसकी जो चौड़ाई है आप छोटा बड़ा कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। उसके बाद जैसे ही हम DRAWING ROOM में एंटर करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोफ़ा सीटिंग हमने किस तरीके से अरेंज की हुई है। यहाँ पे 3 सीटर प्लस यहाँ पे 2 सीटर, बीच में जो है आपका सेंटर टेबल आ गया। यहाँ पे आपके दो सिटिंग चेयर्स टाइप प्लास्टिक के चेयर्स आते हैं वो यहाँ पे आ गए। उसके बाद जो है वॉल पे हमने वॉलपेपर यूज़ किया हुआ है, फ्लोरिंग पे हमने मार्बल यूज़ किया हुआ है और इधर जो वॉल पे है हमने टेक्सचर बोर्ड यूज़ किया हुआ है। तो इस तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग है प्रॉपर तरीके से। और इधर आपका सामने जो है यहाँ पे एलसीडी आ जाता है। तो इस तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग है। अब हम बात करते हैं इसके साइज़ की। तो चौदह बाई साढ़े बारह का इसका पूरा साइज़ है DRAWING ROOM का। यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो है 14 फुट है और इसकी जो लंबाई है ये टेक्सचर वाले वॉल से लेके यहाँ तक आपका ये 12 फुट 6 इंच है, जो काफ़ी अच्छा साइज़ है सीटिंग के लिए। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे किचन। तो किचन भी काफ़ी बड़ी किचन है हमारी यहाँ पे। तो किचन का जो काउंटर है वो एल शेप में है, फ्रिज की पोजीशन यहाँ पे है। कुक टॉप जो है आपको जिस काउंटर पे लगाना होगा आप लगा सकते हैं, इस वाले पे भी या फिर इस वाले पे। तो उस हिसाब से आप सिंक की एडजस्ट कर सकते हैं।
किचन में हम और क्या चेंजेस कर सकते हैं वो एक बार आप देख लीजिए। यहाँ पे यहाँ पे जो किचन का जो नॉर्मली है वो काउंटर आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे ये अभी सेवन शेप में भी दिख रहा है आपको, लेकिन आप इसको जस्ट रिवर्स कर सकते हैं तो ये वाला काउंटर आपका एज it is रहेगा, ये वाला उठ के फ्रिज वाली वॉल पे आ जाएगा। तो इससे भी आप इसको चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। और इसकी वेंटिलेशन आपका जो हमने पीछे इधर चार फुट का पैसेज छोड़ा है उधर से इसकी वेंटिलेशन होगी। हाँ, एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि ये प्लॉट जो है आपका तो दो साइड ओपन है और दो साइड अदर प्रॉपर्टीज़ है, इसलिए हमने कुछ इस तरीके से डिजाइनिंग इसकी की हुई है। चलिए अब हम देख लेते हैं यहाँ पे बेडरूम वन। ये हमारा बेडरूम वन है। ये बेडरूम वन है जिसमें आपको एक बेड, एक अलमारी और साथ में आपको एलसीडी यहाँ पे मिल जाता है और साथ में आपको अटैच टॉयलेट भी मिल जाता है यहाँ पे। तो इस बेड का जो साइज़ है बेडरूम का वो दस बाई साढ़े बारह फुट है। दस फुट इसकी पूरी ये चौड़ाई है और बारह फुट छः इंच इसकी पूरी लंबाई है, जिसमें आपको किंग साइज एक बेड मिल जाता है और एक अलमारी दो फुट चौड़ी मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। यहाँ पे जो है आपको दो विंडो ऑप्शन मिल जाते हैं क्योंकि यहाँ पे डबल साइड रोड है। एक आपका सीढ़ी के नीचे आपका विंडो आ जाएगा और एक आपका इधर रोड साइड में विंडो आ जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद जो है हम बात करते हैं अटैच टॉयलेट की। तो ये अटैच टॉयलेट काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे जो है हमने वॉश बेसिन दिया हुआ है और यहाँ पे सीट की अरेंजमेंट की हुई है। तो इस तरीके से जो है इसका साइज़ बनता है आपका छः फुट चौड़ा है पूरा ये। इसकी चौड़ाई जो है ये छः फुट है और ये जो लंबाई है वो आठ फुट तीन इंच है। अब हम बात करेंगे अपने बेडरूम टू की। ये हमारा बेडरूम टू है। अब इसमें भी आपको जो है एक बेड, एक अलमारी और आपको एलसीडी यहाँ पे मिल जाता है। तो ये बेडरूम पहले वाले बेडरूम से थोड़ा सा छोटा है। तो इसका साइज़ हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे जो इसका साइज़ है दस बाई ग्यारह का इसका साइज़ हमने रखा है। तो नॉर्मली ये जो बेड है आप इसको जो है इधर साइड में अलाइन भी कर सकते हैं वॉल के साथ। इससे क्या होगा कि आपका ये जो बीच का गैप है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा और एलसीडी आपको यहाँ पे मिल ही रहा है। तो इस तरीके से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। प्लस ये भी देख लीजिए कि यहाँ पे जो हमने वॉलपेपर यूज़ किया हुआ है, प्लस यहाँ पे नॉर्मली जो है हम वुडन फ्लोरिंग दिखाते हैं, लेकिन अभी जो है आपको नॉर्मल मार्बल फिनिशिंग में ये देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आपकी डिज़ाइनिंग हो गई है यहाँ पे। अब हम यहाँ पे जो है ये कॉमन टॉयलेट हमने इसको रखा है। तो कॉमन टॉयलेट का एक बार हम साइज़ देख लेते हैं। यहाँ पे जो कॉमन टॉयलेट है वो है आठ फुट इसकी पूरी ये लंबाई है और चौड़ाई है चार फुट तीन इंच। ये आठ फुट इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस रखा हुआ है जिससे कि हम यहाँ पे एक छोटा सा वॉश बेसिन दे दें।
और एक चीज़ और हम साइज़ भूल रहे हैं यहाँ पे DINING SPACE का। तो डाइनिंग यहाँ पे हमने छः लोगों के लिए आराम सीटिंग बनाई हुई है। यहाँ पे आराम से छः लोग बैठ के खाना खा सकते हैं। अब हम इसकी साइज़ की बात करते हैं। तो डाइनिंग की जो चौड़ाई है वो है आठ फुट और इसकी जो पूरी लंबाई है हम सिर्फ अभी आपको यहीं तक दिखा, यहाँ तक लेंगे, यहाँ तक। ये जो हमारा है ये सात फुट है, ये सात फुट है और ये चौड़ाई जो है आठ फुट है। तो इस हिसाब से यहाँ पे काफ़ी अच्छी डाइनिंग टेबल अरेंज हो जाती है। प्लस ये आगे आपका पूरा स्पेस खुला हुआ है तो आप इसमें भी एडजस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, किचन का साइज़ मैंने आपको नहीं बताया। किचन हमारी जो ये जो चौड़ाई है यहाँ से लेके यहाँ तक वो नौ फुट नौ इंच है, प्लस इसकी जो ये पूरी जो है ये लेंथ ये सात फुट है। तो नौ फुट नौ इंच बाय सात फुट का ये पूरा किचन हो गया। यहाँ पे आठ बाई सात का ये डाइनिंग टेबल हो गया, डाइनिंग एरिया। बाकी सारी चीज़ें आपके सामने हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे वॉल साइज़ की। तो यहाँ पे जो नॉर्मल जो आउटर वॉल है सारी वो नौ इंच की हमने रखी हुई है और बाकी जो एरिया आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा ओपन एरिया हमने छोड़ा हुआ है। और ये जो पूरा प्लॉट है तीस बाई चालीस का है। तो आप इस तरीके से इसकी डिजाइनिंग कर सकते हैं, जिसमें आपको एक CARPARKING प्लस एक बाइक पार्किंग ये सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, प्लस प्रॉपर वेंटिलेशन के हिसाब से इसको बनाया गया है। और एक बार और मैं बताना चाहता हूँ कि इसका वास्तु से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, इसलिए इसमें वास्तु एस्पेक्ट ना करें। अब हम बात करते हैं डोर की। तो डोर का जो नॉर्मल जो मैंने बाहर के जो डोर है उनका साइज़ बता दिया कि आप नॉर्मली साढ़े तीन फुट चौड़े से लेके आप पाँच फुट चौड़ा तक यहाँ पे एंट्रेंस डोर रख सकते हैं। और हम बेडरूम की डोर की बात करें तो नॉर्मली जो क्या होता है कि इसका साइज़ कहीं तीन भी रखते हैं, लेकिन हम तीन नहीं रखते, हम तीन फुट चार इंच चौड़ा रखते हैं या फिर साढ़े तीन फुट। तो इस हिसाब से बेडरूम के दरवाजे होंगे। प्लस टॉयलेट के दरवाजों के दो साइजेस चौड़ाई मैं बता देता हूँ आपको। उसका जो है दो फुट छः इंच या फिर दो फुट तीन इंच चौड़ाई होगी टॉयलेट की। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। प्लस विंडो जो है, विंडो की जो नॉर्मल की साइड से शुरू होती है, अगर हम फिट इंच में शुरू करते हैं तो नॉर्मली तीन फुट या फिर तीन फुट हाइट से या फिर तीन फुट तीन इंच हाइट से शुरू करते हैं। और कहीं भी आप एम एम में अगर देखते हैं, एम एम में अगर कोई काम करता है तो उसमें नॉर्मली एक मीटर हाइट होती है। तो एक मीटर हाइट अप्रॉक्सीमेट तीन फुट तीन इंच तक आपकी हो जाती है। तो इस हिसाब से तीन फुट तीन इंच से आप विंडो शुरू कर सकते हैं या फिर तीन फुट से भी शुरू कर सकते हैं। प्लस हाइट जो है नॉर्मली जो है दरवाज़ों को हाइट मैच किया जाता है विंडो के साथ। तो जो भी आपके दरवाज़ों की हाइट हो अगर मैच करना चाहते हैं तो आप मैच कर सकते हैं या फिर आप उसके नीचे भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
अब हम बात करेंगे इसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट। यहाँ पे इस एक फ्लोर की मैं कंस्ट्रक्शन आपको बता देता हूँ कि अगर आप सेम टू सेम डिज़ाइन करते हैं तीस बाई चालीस में, देखिए जितना एरिया आपका ओपन है उतना आपका ओपन रहेगा, बाकी सारे कंस्ट्रक्शन एरिया है उनके हिसाब से जो Costing आपकी बैठेगी यहाँ पे मिनिमम पंद्रह लाख होगी और मैक्सिमम जो है अठारह लाख जाएगी। तो इसमें जो है क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी वो भी एक बार सुन लीजिए। यहाँ पे जो है आपका फर्नीचर या फिर लूज आइटम एक भी इंक्लूड नहीं रहेगा, क्योंकि फर्नीचर जो है आप अपने बजट के हिसाब से देख सकते हैं। बाकी जो भी हमने फिनिशिंग यहाँ पे दिखाई है, जैसे कि बाहर वाले वॉल पे हमने क्या लिया हुआ है, प्लस PARKING में आपका क्या है, प्लस यहाँ पे जो बाउंड्री वॉल किस तरीके से है, प्लस अंदर जो है हमने क्या फिनिशिंग यूज़ की है, पत्थर, वॉलपेपर, कलर कॉम्बिनेशन, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। सेम टू सेम आपका पूरा रहेगा। आपका पंद्रह लाख में आप इस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं। प्लस एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ कि ये सीढ़ी जो है आप रेंट पर्पज़ के हिसाब से भी बना सकते हैं, क्योंकि ये बा, बाहर से है सीढ़ी, तो इसलिए अंदर वालों को कोई परेशानी नहीं होने वाली। तो इस हिसाब से आप दो तीन फ्लोर आराम से इसमें बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी लोगों को हेल्प मिलने वाली है, इसलिए इस वीडियो को शेयर करें जिससे कि दूसरों लोगों की भी हेल्प हो सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।